कोरबा जिला अस्पताल निजी एंबुलेंस संचालकों के शिकंजे में आ गया है। निजी एंबुलेंस संचालक अस्पताल में उपचार के दौरान मृतक के परिजनों से शव घर तक ले जाने के लिए ले रहे हैं मनमाना किराया। इसमें अस्पताल कर्मियों की भागीदारी से भी इनकार नहीं किया जा सकता। निजी एंबुलेंस संचालक स्वास्थ्य कर्मियों को दे रहे हैं मोटी कमीशन।
कमीशनखोरी के चलते कोरबा जिला अस्पताल में निजी एंबुलेंस संचालकों की लूट मची हुई है। मृतक के परिजनों को शासकीय एंबुलेंस उपलब्ध नहीं हो पा रहे हैं। मजबूरन परिजनों को शव को घर तक ले जाने निजी एंबुलेंस कराना पड़ रहा है। एंबुलेंस संचालक पोस्टमार्टम कक्ष के पास ही मंडराते रहते हैं और प्रक्रिया पूरी होने के बाद शव घर छोड़ने के बहाने मोटी रकम वसूलते हैं। इस गोरख धंधे में स्वास्थ्य कर्मी भी मिले हुए हैं।
मैं जिला अस्पताल में निःशुल्क शव वाहन का परिचालन करता हूँ सर, ड्राइवर हूँ। इस वाहन से सर जिला अस्पताल मेडिकल कॉलेज में यहाँ जो कोई भी पार्थिव शरीर जैसे कोई एक्सपायर हो गए, ख़त्म हो गए हैं, तो उनको घर पहुँचाने के लिए निःशुल्क सेवा दी जाती है। उनका घर अगर Chhattisgarh में कहीं भी हो, किसी भी ज़िले में हो, उनको घर तक निःशुल्क पहुँचाया जाता है। वो लोग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि उनको वैसे भी बीमारी के इलाज से बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुके रहता है आर्थिक तरीके से, और गाड़ी घर तक पहुंचाने के लिए अगर निःशुल्क मिल जाती है तो उनको बहुत खुशी होती है। अभी तो पीछे मरचूरी साइड में पीछे एरिया है जहां अफसरों का आना जाना बहुत कम होता है, उस एरिया में private ambulance वाले खड़े रहते हैं। पहले सामने में खड़ा होते थे तो फिर उस सब हम लोग कंप्लेन किए थे, सर तक जाके बात पहुंची थी तो लोग फिर आदेश निकाले थे और उसके वजह से सारे एम्बुलेंस बाहर। लेकिन अभी फिलहाल एक या दो एम्बुलेंस पीछे जाके चुपचाप खड़े रहते हैं। और जैसे PM cases होता है तो मेरी गाड़ी मान लीजिए कहीं 10-15 किलोमीटर गई है तो वो लोग ये बोल देते हैं कि वो दूर गया है या शाम तक आएगा या है नहीं या ख़राब है, कुछ भी वो लोग ड्राइवर लोग बोल देते हैं। और
ऐसे भैया परिजन कितने परेशान होते हैं और नियम क्या कहता है भैया private ambulance के लिए?
बहुत private ambulance सरकारी अस्पताल के कंपाउंड के अंदर तो कहीं नहीं होना चाहिए, उनको अलाउ ही नहीं है घुसने का। लेकिन फिर भी अब कहाँ कहाँ आदमी देखेगा, इस वजह से वो लोग छुप के बैठे रहते हैं। कुछ सपोर्ट भी है अस्पताल कर्मचारियों का, इस वजह से वो लोग, मेरे को जैसे कॉल आता है 1099 से, उससे पहले उनको पता चल जाया रहता है। कई बार ऐसा हुआ है कि मैं पहुंचा और वहीं पे private ambulance वाला भी साथ में खड़ा होता है, परिजन से बात करते रहता है मेरे से पहले।
किस तरह से बरगलाता है परिजनों को ले आने के लिए, क्या मोटी रकम ली जाती होगी?
हाँ बिल्कुल, 15 से 20 किलोमीटर के लिए 2000 रुपये का लगभग चार्ज करते हैं वो लोग, क्योंकि डेड बॉडी है, परिजन को किसी भी कीमत पे घर तो जाना ही होता है। और जिंदा हुआ आदमी तो चलो ऑटो में ले गया, मोटरसाइकिल में ले गया, लेकिन डेड बॉडी को तो सिर्फ फोर व्हीलर में ही जाना पड़ेगा। तो इस वजह से क्या करें, मजबूरी हो के देने।
एक और सरकार मुफ्त में शवों को घर तक ले जाने की सुविधा दी है, लेकिन निजी एंबुलेंस संचालक मनमानी रकम लेकर स्वार्थ सिद्ध करने में जुटे हुए हैं। देखना होगा कि मृतकों के परिजनों को लूटने से बचाने जिला अस्पताल प्रबंधन क्या कदम उठाता है।